सो, करते हैं। सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस होता है क्या है, ध्यान दीजिए। जैसे मान लीजिए बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, मिस्टर एक्स, समझने वाली चीज है। आप, आपके एग्जाम में मोस्ट फ्रिक्वेंटली टाइम तक ये एडजस्टमेंट होता है। कुछ एक एडजस्टमेंट ना इस फाइनल अकाउंट के क्वेश्चन में वो जरूर डालते हैं, जैसे कि प्रीपेड आउटस्टैंडिंग, जैसे कि क्लोजिंग स्टॉक, टोटल 10 एडजस्टमेंट के आसपास हो सकता है आपके एक क्वेश्चन में। और जैसे कि आपका हो गया बैड डेट्स वाला पार्ट, जैसे कि हो गया डेप्रीशिएशन, ये तो होता ही होता है। उसके बाद के जो एडजस्टमेंट होते हैं, ये कौन से एडजस्टमेंट हो गए सर? ये कॉमन एडजस्टमेंट हो गए जो कि हम हमेशा करते आए हैं पहले भी क्लास में। इसके बाद के जो एडजस्टमेंट होते हैं थोड़े से टफ वाले एडजस्टमेंट होते हैं जो कि फर्स्ट ईयर में आते हैं, जिसमें से आपका सबसे पहला एडजस्टमेंट है सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस, जो कि 11वीं क्लास में था ही नहीं पहले कभी। जिसने भी इलेवेंथ अच्छे से करा हुआ है ना, तो उसको इलेवेंथ क्लास में सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस वाला नहीं मिला होगा। हाँ, इससे पहले का एडजस्टमेंट कुछ कुछ जरूर मिले होंगे, रजिस्टर उठा के देखोगे तो। सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस में क्या होता है, मान लेते हैं लेट सपोज एग्जांपल कि मिस्टर एक्स है, और मिस्टर एक्स ने क्या करा कि भैया ये है दुकानदार, ये है एक दुकानदार, तो ये सामान बेचेगा। इसने सामान जो है इसका मान लेते हैं क्लॉथ का काम है, ठीक है ना, कपड़े का काम है। इसका एक फ्रेंड है मिस्टर वाई, मिस्टर वाई है। अब मिस्टर वाई इसके दुकान पे आया, आपका मिस्टर वाई जो है दुकान पे आया, किसके दुकान पे आया? मिस्टर एक्स के दुकान पे आया। दोनों आपस में फ्रेंड है। जब वाई चल के आता है मिस्टर एक्स के पास एज अ फ्रेंड उसके शॉप से कुछ शॉपिंग करने के लिए, तो एक्स ने अपने फ्रेंड को बहुत सारी वैरायटी दिखाई शर्ट की, काफी सारी। और एक्स का मैं आपको थोड़ा सा ना पुराना बैलेंस शीट बता दूं क्या है। सर एक्स ने ना क्या कर रखा है, पहले से लिखा हुआ है सर सेल्स, और ये एक्स का बैलेंस शीट है पहले से, ठीक है। सेल्स पहले से ही 5 लाख रुपए है इसका, नो डाउट। और पहले से इसका क्लोजिंग स्टॉक जो है ना वो 20,000 रुपए है, सपोज लेट एग्जाम्पल। तो सर 20,000 रुपए यहां भी होगा क्लोजिंग स्टॉक, 20,000 रुपए दोनों जगह होता है ना। और डेटर इसका पुराना भी है, पहले से डेटर है, मान लेते हैं कि 1 लाख रुपए, कुछ ये कहानी पुरानी है। अब इसका फ्रेंड आया, इसने बोला भैया और बताओ कैसे आए हो, बड़े दिनों बाद आए हो आज। उसने बोला एक शर्ट दिखा दो मुझे। इसने क्या करा, शर्ट दिखाया, बोला भाई देखो अभी बहुत अच्छा माल आया हुआ है, तो आप इस प्रोडक्ट को ले सकते हो, बहुत अच्छी क्वालिटी का, आप मेरे कहने पे ले लो। उसने बोला कि नहीं मुझे एक शर्ट चाहिए। इसने क्या करा, और जब इसको दिखाया, मिस्टर, इसने जब अपने फ्रेंड को दिखाया तो इसको पसंद नहीं आया।
एक्स वाई जेड किसी रीजन से बोला कि भैया मुझे समझ में नहीं आ रहा ये शर्ट क्या है, मैं तो चलो देखा था कि आ जाए तो समझ में ठीक है, नहीं तो मैं जाता हूं। दुकानदार ने इसको बहुत फोर्सफुली, क्योंकि जब दुकान में कुछ चीजें अच्छी आती है ना, नए सामान, तो सबसे पहले वो दुकानदार खुद रख लेता है अगर ऐसा कोई प्रोडक्ट आया, और फिर सबसे पहले जानने वाले को पहले प्रेफर कर देता है ये सामान ले जाए, ये बेटर रहेगा, फिर बाद में कस्टमर के पास चला जाता है। ऐसा नहीं है कि हमेशा ही ऐसा होता है। अगर कोई आपका फ्रेंड आया, आपके दुकान पे कोई सामान बहुत ही अच्छा है, क्वालिटी की, गुड क्वालिटी और बेस्ट प्राइस पे, और आपको खुद पता चल गया ये, तो आप अपने फ्रेंड को बोलूंगा मेरी बात मान, ये वाला ले जा, बार बार नहीं आता ऐसा सामान। तो ऐसे सिचुएशन में इसने अपने फ्रेंड को बहुत फोर्स किया। फोर्स करने के बाद ये शर्ट इस दुकानदार ने, यानी इसने खरीदा था पांच सौ रुपए का और इसको बेच दिया इसने छह सौ रुपए का। दोस्त है तो क्या हुआ, क्या प्रॉफिट नहीं कमाएंगे हम? फिर दुकानदारी किस बात की है? दुकानदार का चाहे दोस्त हो चाहे रिश्तेदार हो, प्रॉफिट मार्जिन तो रखेगा। इसने कितने का शर्ट, पांच सौ का शर्ट कितने का इसको बेचा, लेकिन बोला यार मेरे को चाहिए नहीं, तू क्यों दे रहा है जबरदस्ती? उसने बोला मेरी बात मान, तेरे से पैसे थोड़ी मांग रहे हैं हम, तू जा घर पे दिखा दे, अगर सही लगे तो ठीक। और ये सारी बातचीत पता कब चल रही है? इकतीस तीन को। कब बात चल रही है? और हमारा बैलेंस शीट कब बनता है? इकतीस तीन को तो बन ही नहीं सकता, उसके बाद अग, अगले साल नहीं, बाद में, कम से कम इकतीस तीन को तो हमारा फाइनेंशियल ईयर क्लोज ही हुआ। एकदम से बैलेंस शीट प्रिपेयर करना क्या पॉसिबल है? नहीं है। उसके बाद दो तीन महीने तक हम बैलेंस शीट को बनाते हैं। और आप जो बैलेंस शीट बना रहे हो ना, ये सारे वो बना रहे हैं कि इकतीस तीन को सारा काम डन हो चुका है, उसके बाद हम बना रहे हैं। डेट भले ही डाला जाता है ताकि ये पता चलता है कि भैया ये बैलेंस शीट के ऊपर जो डेट डाला गया है ये इतने दिनों तक का है। समझ पा रहे हो बात? तो इकतीस तीन को सारी बात चल रही है, उसने बोला चल मैं तेरे को दे देता हूं, तू ले जा, पसंद आए तो रखियो नहीं तो नहीं। जबरदस्ती ना एक्स ने वाई को दे दिया। अब जैसे ही एक्स वाई को देता है तो एक्स क्या करेगा, यहां से निकल जाएगा अपना सामान लेके, जो वाई था वो क्या करेगा, यहां से चला जाएगा। सिंपल सी बात है कि भैया जब दे दिया तो सामान लेके चलो। जो वाई है वो सिंपल सा सामान लेके यहां से चला जाता है, मान लेते हैं कि चला गया वाई। जब वाई चला गया तो अब अकाउंटिंग करने की जिम्मेदारी किसकी, एक्स की। एक्स बोलेगा भाई मेरा सेल बढ़ गया, इकतीस तारीख है तो क्लोजिंग तो कर ही देते हैं, सेल्स लिख दिया मैंने, और कितने का सेल्स किया मैंने, और छह सौ, और यार क्लोजिंग स्टॉक तो ये स्टॉक तो रहा नहीं क्योंकि बीस हजार में से कुछ सामान तो मैंने दे दिए, तो यानी मेरा क्लोजिंग स्टॉक ये हमेशा कॉस्ट प्राइस पे होता है मैक्सिमम टाइम, तो लेस कर देते हैं यार क्लोजिंग स्टॉक में से कितने का, पांच सौ, और यार डेटर भी मेरा बढ़ जाएगा, है कि नहीं, बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, बढ़ जाएगा डेटर। बोलेगा यार मैंने उधार माल बेचा है अपने फ्रेंड को, तो फ्रेंड को कितने का, 600 से। और सर उसके बाद मेरा ना ये क्लोजिंग स्टॉक भी घट जाएगा, यहाँ भी घटाओ क्लोजिंग स्टॉक, तो लेस हो गया कितने से? 500 से। तो ये उसके जैसे ही जाते ही हमने ये किया। ये सेल कंफर्म नहीं है, मैंने ये बोल के भेजा कि भैया देख सही लगे तो रखियो, नहीं तो वापसी कर दियो, और क्या कर सकता हूं मैं। तो सही लगे तो रखना, नहीं तो वापसी कर देना। तो मैंने जो सेल्स किया अप्रूवल, यानी ये सेल्स तब तक पक्का सेल्स नहीं माना जाता जब तक वाई नहीं बोल देता डन मैंने ले लिया ये। अब वाई घर जाते ही अपने घर वालों को उसने शर्ट दिखाया, घर वालों ने बोला भैया मुझे पसंद नहीं आया, घर वालों ने बोला वापस कर दे, तू पागल हो गया क्या ये शर्ट पहनेगा। इसने कॉल किया अपने फ्रेंड को और बोला भाई मेरे को नहीं चाहिए शर्ट, मैं तेरे को कल सुबह दे जाऊंगा। इसका मतलब सर एक्स ने अकाउंटिंग क्या कर ली, गलत हो गई ना अकाउंटिंग। तो जो सेल्स अप्रूवल बेसिस पे था एक्स ने इस तरीके से मान के सेल कर लिया। अब इसको देखा जाए तो एक्स अपनी सेल्स कितनी मान रहा है, पांच लाख छह सौ मान के बैठा है, और क्लोजिंग स्टॉक बोल रहा है यार मेरे पास तो उन्नीस, और डेटर मान के बैठा है एक लाख छह सौ और यहां पे उन्नीस पांच सौ। अब जब इस फ्रेंड ने मना कर दिया कि भैया मैं नहीं लूंगा, तो अब इसको अपनी अकाउंटिंग सुधारनी पड़ेगी। जब इसको अकाउंटिंग सुधारनी पड़ेगी तो क्या क्या करना पड़ेगा, इसको सबसे पहले माइनस करना पड़ेगा सेल को। कितने से माइनस करना पड़ेगा सेल को? 600 से। स्टॉक में क्या करना चाहिए? प्लस करना पड़ेगा। यानी जो चीजें उसने कर दिया पहले उसको हटाओ वहां से। तो हम हटाने का मतलब वहां मिटा तो नहीं सकते, हम एंट्री करके एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो मैं वापस से इसमें प्लस माइनस कर दूंगा छह सौ रुपए, तो देखो वापस मैं पहुंच गया इसी स्टेज पे। फिर वापस इसमें से मैं क्या करूंगा, प्लस कर दूंगा पांच सौ, तो मैं पहुंच जाऊंगा इसी स्टेज पे। क्या डेटर पे भी फर्क पड़ेगा? पड़ेगा, क्योंकि उधार माल जब उसको बेचा था तो ऐड किया था, तो डेटर में से क्या करना चाहिए, माइनस कर देना चाहिए। क्लोजिंग स्टॉक पे बिल्कुल प्लस कर देना चाहिए। तो सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस का जब रिजेक्शन आता है सामने वाले से, तो कितनी जगह एंट्री करी हमने? चार जगह। दो जगह पे हमने 600 600 लिए और दो जगह पे हमने 500 500 लिए। जो ये 500 रुपए था ये क्या था और ये 600 क्या था? मार्केट प्राइस कह लो या सेलिंग प्राइस कह लो, यही ना। तो मैं कह सकता हूं कि जब कभी भी सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस होता है तो सेलिंग प्राइस सेल्स में से भी माइनस होगा और डेटर में से भी माइनस होगा, और कॉस्ट प्राइस आपका क्लोजिंग स्टॉक में से माइनस होगा, प्लस होगा क्लोजिंग स्टॉक में, लेकिन कहां, ट्रेडिंग में भी होगा और बैलेंस शीट में भी होगा, दोनों जगह होगा। यहां तक बात समझ में आ रही है? तो यहीं से ये एडजस्टमेंट बनता है हमारा क्या, सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस। यानी सर इसकी कितनी एंट्री जाने वाली है, टोटल चार एंट्री जाएगी, जो कि मैंने अभी आपको समझाया है। तो सर चार एंट्री अब मैं आपको करूंगा ना तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन बस इसमें एक और पॉइंट समझना पड़ेगा हमें। कई बार हमें वो सेलिंग प्राइस ही नहीं देता एग्जामिनर, तो उसको अभी देखते हैं, छोटा सा कॉन्सेप्ट है।
Sir sales on approval basis, तो इंपैक्ट पड़ेगा किस पे सर? एडजस्टमेंट में ही होगा ऑलवेज, ऐसा नहीं कि अंदर होगा, एडजस्टमेंट में ही होगा। एक इंपैक्ट पड़ेगा किस पे सर? सेल्स पे। एक इंपैक्ट पड़ेगा कहां पे सर? एक हो जाएगा डेटर पे, और एक इंपैक्ट पड़ेगा closing stock, closing stock trading. एक इंपैक्ट पड़ेगा सर क्लोजिंग स्टॉक कहां पे? Balance sheet. सर क्या क्या करना है आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि सर सेल्स में से क्या कर दीजिए और डेटर में से क्या कर दीजिए, क्लोजिंग स्टॉक में से क्या करना है और ये वाला क्लोजिंग स्टॉक से क्या करना है। तो बड़ी सीधी सी बात है सर, करना सिंपल सी बात है, सेल्स में से माइनस कर दीजिए, लेस कर दीजिए। सिर्फ लेस करने से बात नहीं बनेगी ना, दो प्राइस दे रखा होगा ना, तो लेस करने के साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि कौन से वाला प्राइस माइनस करना है। तो सेल्स में से लेस कर देंगे सेलिंग प्राइस, कौन सा समझ में आ रहा है सेलिंग प्राइस क्या मैंने बोला यहां सर। इसके बाद सेल्स में से जैसे सेलिंग प्राइस माइनस करेंगे तो अगर देखा जाए तो डेटर में से क्या करें तो एग्जैक्टली बिल्कुल सेम डेटर में से भी क्या होगा सर, माइनस हो जाएगा। और यहां से भी क्या माइनस होने वाला है, सेलिंग प्राइस। दूसरा क्या करें सर, स्टॉक में क्या कर दें हम, स्टॉक में कर दीजिए सर ऐड आप, लेकिन ऐड करने की तो बात ठीक है, लेकिन क्या ऐड करेंगे, कॉस्ट प्राइस। इसमें कर देंगे ऐड कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस ऐड करते ही हमारा काम हो जाएगा। और सेम यहां पे भी यही करना होगा, कॉस्ट प्राइस ऐड। पहले ये बात समझ में आ गया। अब मुद्दे की बात आती है कि सर आपको ना सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस निकालने में एग्जामिनर उलझाएगा, क्योंकि आपको मान लेते हैं कॉस्ट दे देगा और एक परसेंटेज दे देगा, बोलेगा सेल खुद निकालो, या सेल दे देगा और एक परसेंटेज दे देगा, बोलेगा कॉस्ट खुद निकालो। तो हमेशा याद रखना सेल्स जो बनता है ना हमारा, सेल्स कुछ भी हो, सेल्स इसके अलावा किसी से नहीं बन सकता। Sales is equal to gross, sales is equal to cost plus gross profit. हमेशा याद रखिएगा sales is equal to समझ रहे हैं बात को? सर अगर sales is equal to cost plus gross profit है तो इसके अंदर कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, एग्जामिनर कैसे उलझा सकता है? चार एग्जाम्पल समझ लिया, सारी दुख दर्द दूर हो जाएगी। एग्जाम्पल मैंने कहा कि सर सेल्स, सेल्स मैंने कहा आपको पांच सौ रुपए, मैंने कहा कॉस्ट, कॉस्ट तो मैं बात ही नहीं कर रहा अभी, चलो मैंने कहा सेल्स है आपका पांच सौ रुपए, मैंने कहा gross profit, gross profit on sale twenty percent. तो आपको सवाल में अच्छे से पता है सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस हो ना, तो आप तब तक नहीं कर सकते जब तक आपको कॉस्ट ना पता हो और सेलिंग प्राइस नहीं पता। अगर हम सेलिंग प्राइस भी सिर्फ आपको दे दे तो नहीं कर सकते कुछ भी, क्योंकि आपको कॉस्ट प्राइस चाहिए ही चाहिए। तो आपको एग्जामिनर ने क्या दे दिया, सेल्स दे दिया और ग्रॉस प्रॉफिट दे दिया, तो आपको निकालना क्या पड़ेगा, दो ही चीज तो चाहिए आपको, क्या क्या चाहिए, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस। तो सर क्या कॉस्ट सेल्स तो दे रखा है, कॉस्ट प्राइस यहां से निकाल लेंगे, सेल्स पता है, ग्रॉस प्रॉफिट हम निकाल सकते हैं, तो यहां पे निकाल सकते हैं हम क्या, फॉर्मूले में पुट करना है सीधा, sales is equal to cost plus में जीपी, दैट इज आपका सेल्स कितना है सर, पांच सौ रुपए, कॉस्ट नहीं पता, यही तो निकाल रहे हैं, जीपी कितना है सेल के ऊपर ट्वेंटी परसेंट, दैट इज हंड्रेड। तो आपने जवाब दे दिया कि कॉस्ट क्या आ गया चार सौ। अगर आपको ये दोनों बातें पता चल जाए तो क्या आप सवाल को सॉल्व नहीं कर पाएंगे क्या? बिल्कुल कर पाएंगे सॉल्व। बताइए ये समझ में आया? लेकिन सिर्फ इतने से बात नहीं बनेगी ना, एग्जामिनर देखो दूसरा एग्जाम्पल देगा, कहेगा सर सेल्स, एग्जामिनर देगा सेल्स मान लेते हैं पांच सौ रुपए, ग्रॉस प्रॉफिट ऑन कॉस्ट मान लेते हैं आपका पच्चीस percent, gross profit on cost पच्चीस परसेंट। सर आपको दो चीजें चाहिए, क्या क्या चीजें चाहिए आपको? एक तो आपको चाहिए सेल्स जो कि आपको पता है, और एक चाहिए कॉस्ट जो कि सेल्स से प्रॉफिट निकाल के आप माइनस करके पता कर सकते हो। तो यहां बड़ी बेसिक सी चीज है, सेल्स पांच सौ, जीपी ऑन कॉस्ट कितने परसेंट सर, पच्चीस परसेंट। अब देखा जाए तो हमें कॉस्ट निकालना है, तो फॉर्मूला क्या कहता है sir, sales is equal to cost plus में जीपी। अगर sales plus cost plus GP है तो हमें सेल्स पता है क्या? जवाब दीजिए, सेल्स पता है क्या? पांच सौ। सेल्स पता है पांच सौ, कॉस्ट पता है क्या? नहीं पता, एक्स मान लो। चलो जीपी क्या कहता है सर? जीपी ना आप सेल्स के ऊपर नहीं कह रहा है, जीपी किसके ऊपर कह रहा है? तो अब जैसे हमने पीछे निकाल लिया था ना सीधा, जीपी कह रहा था तो हम इसके ऊपर सीधा डायरेक्ट परसेंट निकाल के और फिर हमने निकाल लिया था, तो वैसा अब कहानी नहीं घूम सकता यहाँ पे। अब कहता है सर जीपी किसके ऊपर है सर? कॉस्ट पे। तो भैया कॉस्ट तो पता ही नहीं है, तो यानी हमें कॉस्ट की वैल्यू को एक पुट कर लिया, क्या पुट कर लिया हमने? एक्स। तो इसका मतलब जीपी होगा हमारा एक्स इंटू में पच्चीस बटे में सौ। इसको सॉल्व अगर कर ले हम तो एक्स बाय फाइव फोर भी हो सकता है ये, अगर शॉर्टकट में करूं, काट पीट के मैं अगर बात करूं इसको तो क्या हो जाएगा सर? एक्स बाय, यानी आपको एक्स बाई फोर पता है, एक्स पता है, क्या यहां से एक्स की वैल्यू सॉर्ट आउट हो जाएगी आपकी? तो यहां पे क्या करेंगे सर आप पांच सौ रुपए is equal to four x plus x five x divided by four, अब चार से मल्टीप्लाई और पांच से डिवाइड, तो एक्स इज इक्वल टू कितने आ गए? दो हजार डिवाइड में डायरेक्ट कर दिया, इतना तो आपको थोड़ा बहुत तो पता है, डायरेक्ट कर दिया आप, आप बाकी घर पे कर सकते हो आराम से, ठीक है। तो यहां पे क्या निकाल लिया आपने? एक्स निकाला, एक्स इज व्हाट, आपको दो ही चीज तो चाहिए। यानी देख रहे हो एग्जामिनर आपको बड़ी आसानी से सिर्फ एडजस्टमेंट नहीं देगा, एडजस्टमेंट के साथ साथ उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए भी कहेगा। अब आप बताओ ये वाला आसान है कि मुश्किल कौन सा है? अगर देखा जाए नंबर वन एग्जाम्पल, नंबर टू, तो नंबर टू में दिमाग लगाना था, नंबर वन में डायरेक्ट अगर मैं ये चीजें नहीं भी बताता तो आप बोलते सर बड़ी आसान सी बात है, पांच सौ पे बीस परसेंट निकाल के माइनस कर दो ना, कहानी खत्म, चार सौ रुपए सीधा आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं कह सकता था कि सर पांच सौ के ऊपर पच्चीस परसेंट निकाल के माइनस कर दो ना, चार सौ आ जाएगा, यहाँ पे नहीं कह सकते थे। तो यानी जिस अगर आपको जो एलिमेंट दे रखा है और उसी के ऊपर जीपी बोल रहा है तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, लेकिन जो एलिमेंट दे रखा है और जीपी किसी और एलिमेंट पे बात कर रहा है, आपको सेल्स दे रखा है, जीपी कॉस्ट की बात कर रहा है, तो भैया आपको एक इक्वेशन बना के निकाल लेना चाहिए। इसके बहुत सारे शॉर्टकट्स भी है, लेकिन वो हम बाद में ब्रांच वाले चैप्टर में सीखेंगे। यहां तक समझ में आई बात आपको? एक और एग्जाम्पल, चार एग्जाम्पल में मैंने कहा ना चार एग्जाम्पल मैं करवाता हूं हर बार। एग्जाम्पल नंबर थ्री मान लेते हैं, अब आपको क्या दे दिया उसने? कॉस्ट दे दिया। कॉस्ट कितना दे दिया? पांच सौ रुपए। और कहता है GP on cost, GP on cost twenty percent. तो sir sales on approval basis में दो चीजें चाहिए, कॉस्ट चाहिए, सेलिंग प्राइस चाहिए। तो यहाँ पे कॉस्ट तो पता है, अब क्या चाहिए आपको? सेलिंग प्राइस। सेल्स निकालने का फॉर्मूला एक ही लगेगा हर जगह formula, sales is equal to cost plus में जीपी। तो सर सेल्स नहीं पता, लेट एक्स कर लो आप इसको, मान लो कॉस्ट पता है जी सर पांच सौ रुपए पता है, जीपी किस पे बात कर रहा है? कॉस्ट पे। क्या कॉस्ट एलिमेंट आपको दे रखा है?
जीपी कितना परसेंट कह रहा है? ट्वेंटी परसेंट किसके ऊपर? क्या आपको कॉस्ट पता है? बिल्कुल पता है। तो अब हमें कोई एक्स लेट करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा हम मल्टीप्लाई करके हम जीपी निकाल सकते हैं। तो सर जीपी कितना होगा सर? इसके ऊपर सीधा 20 परसेंट कॉस्ट के ऊपर, यानी कॉस्ट के ऊपर सीधा 20 परसेंट देखा जाए तो कितने बनेंगे? सौ रुपए। दैट इज़ एक्स बन गया आपका छह सौ रुपए। देखिए, अगला एग्जांपल देखिए example sir example number four क्या कहता है सर? कॉस्ट गिवन है आपको। सर कॉस्ट कितने गिवन है सर? पांच सौ रुपए कॉस्ट गिवन है। जीपी कहता है सर आपका कितने गिवन है सर? जीपी आपका ट्वेंटी परसेंट गिवन है। बड़ी सीधी सी बात बोली। जीपी कितने परसेंट है? अब यहाँ पे ये नहीं बताया जीपी सेल्स पे है, तो जब ना बोले तो हमेशा कंसीडर करोगे सेल पे है। ये भी बात आपको सोचने वाला है कि अब जब ना बोले जीपी कहाँ पे है तो हमेशा कहाँ कंसीडर करोगे सर? सेल के ऊपर है, हमेशा कंसीडर करोगे सेल्स पे है। तो सर यहाँ पे देखा जाए फॉर्मूला क्या कहता है sir? Sales is equal to cost plus में जीपी। सर सेल्स तो पता ही नहीं है, एक्स है, कॉस्ट तो पता है ना 500, और जीपी लेकिन अब इसके ऊपर नहीं निकलेगा। जीपी किसके ऊपर निकलेगा बताओ? अब जीपी जंप करेगा इसके ऊपर परसेंटेज के लिए, क्योंकि कुछ नहीं बोला हुआ तो ये किसके ऊपर होगा सर? सेल्स के ऊपर होगा। अब इसके ऊपर जंप करेंगे तो भैया इसका परसेंटेज अगर निकालते हैं तो एक्स का परसेंटेज निकालना पड़ेगा 20, तो क्या होगा? That is x by five. समझ रहे हो कैसे होगा एक्स बाई फाइव? तो क्या हो गया हमारा एक्स बाय फाइव। अब जब एक्स बाई फाइव हो गया तो एक्स की वैल्यू सॉल्व करिए तो क्या आएगा? एक्स माइनस में x by five is equal to five hundred. तो मैं डायरेक्टली सॉल्व कर रहा हूं, वैसे चलो मैं पूरा ही कर देता हूं। कितना आएगा? Four x, four x divided by five is equal to five hundred, तो पांच से मल्टीप्लाई हो जाएगा, कितने बनेंगे? पच्चीस सौ, और डिवाइडेड बाय चार, पांच से मल्टीप्लाई हो जाएगा डिवाइडेड बाय चार। तो ये x की वैल्यू मैं सीधा निकाल दूं क्या? आप इसको सॉल्व करेंगे तो यही आएगा। अब क्योंकि क्वेश्चन की डिमांड क्या है भैया, आपको सेलिंग प्राइस चाहिए और आपको चाहिए कॉस्ट प्राइस। तो एग्जामिनर हो सकता है कि आपको मेहरबान रहा आपके ऊपर एग्जामिनर, तो क्या करेगा, ये सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस है, पांच हजार रुपए का सामान हमने छह हजार रुपए में बेचा अपने फ्रेंड को या अप्रूवल बेसिस पे बेच दिया, तो समझ लो एग्जामिनर आपके ऊपर मेहरबान है।
क्यों? पाँच हज़ार का सामान छह हज़ार बता दिया, बस फटाफट क्या करना है, माइनस प्लस करना है। लेकिन उसने बोल दिया कि पाँच हज़ार कीमत का सामान उसने बीस परसेंट प्रॉफिट ऑन सेल पे बेचा हुआ है, तो अब भैया परेशानी है। उसने पाँच हज़ार कीमत का सामान दिया, मतलब स्टॉक कॉस्ट दिया है, और बोल रहा है बीस परसेंट प्रॉफिट कमाते हैं किस पे, सेल पे। तो अब आपको लेट करके इसमें से चार कौन सा एग्जाम्पल लगेगा वो आपको देखना है कि क्या दे रखा है और क्या निकालना होगा। समझ में आ रही है बात आपको? तो एक आप भी समझ सकते हो कि इसके अंदर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन कह लो या थोड़ा सा इसके अंदर लॉजिकल पॉइंट्स तो है, तो इसलिए मैं कहूँगा कि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, सेल्स ऑन अप्रूवल बेसिस। बताइए कोई डाउट?